तो इस शौवल यहां पर लगा हुआ है, बैल चा जिसे हम बोलते हैं, अब ग्रेट सस्पेंशन मिलेंगे आपको इसके अंदर होब आपको यहां पर दिख रहे होंगे, ऑफ रोड ड्रम मिल जाएगा, सिल्वर सोन का एमटी टायर मिल जाएगा, यहां को मेरे वीडियो थे अशौन ऑली है, इसके मैं आपको राद केसे आप लोग पूरे यूट्यूब यहां पर आपको कहीं देखने के लिए नहीं हो रखेंगे हैं, जो बहुत जादा ले टेस्ट है और एंदमांड है, वालाई है जो आज की मेरी वीडियो होने वाली है, इस थार के उपर होने वाली है, इसकी मोडिफिकेशन डिटेल्स लाप के साथ शेयर करूगा, तो गैस वीडियो के साथ बने रहे हैं, और आपको वीडियो पसंद आ रही है, तो वीडियो पर एक लाइक करिए बन्सें हाँ, पिर खो गादार के साथ वाली है, अब झाली है, भादार है। गीडियो कर यत्सब्स gewoon बनावाएफ गादा वाली है, वीडियो प्लावाफ के साथ वीडियो है। सबसे पहले मैं बात करूँ तो इसके फ्रंट बंपर से सो यह फ्रंट मेटल ऑफ रोड बंपर है यह यूज बंपर है आप इसका सामने का पॉइंट देखिए यहां पे यह सामने हीूज पॉइंट है एक एक इससे भी बड़ा आता है जो आगे का माउट होता है जो इसका फेस होता है वो इससे भी बड़ा आता है तो यह इसमें नॉर्मल मीडियम साइस का लगा हुआ है फुली मेटल ऑफ रोड बंपर है देहरादून के अंदर इस टेम मैं इस कलओ यसी काड़ी हो गी जो यहाँ पर क्षिकी खड़ी होगी है जो इसके बार बात करूगा हम इसके स्टमाईज़ फेंडर के नॉर्मल मॉस्किटो ग्रिल में ये आपको आगे से जो फ्रंट ग्रिल है वो मॉस्किटो मिल जाएगी metallic yellow color का आपको इसमें paint मिल जाएगा जो paint job हो रखा है वो ही इसकी looks को सबसे जादा अलग कर रहा है enhancing कर रहा है metallic yellow color जो है इसका paint job हो रखी है यहाँ पर आपको shark fin antenna मिल जाएगा यह आप देखिए shark fin antenna actually यह कोई काम नहीं कर रहा बट यह एक look के लिए लगा रखा है यहाँ पर इन्होंने bonnet पर आपको यहाँ पर एक antenna और मिल जाएगा normal पतले वाला यहाँ से start होते है यह अटाज्ड जो रखे इस fender में metal fender में already attached है और यहाँ पर आपको यह एंटीना मिल जाएगा उसके बाद मैं बात करता हूँ यहाँ पर आप यह चीज़ देख सकते हैं कि पूरा cutting हो रख है यहाँ पर दोनों साइड में आपको थोड़ी सी cutting मिल जाएगी क्योंकि जो यह extended fenders है metal के उनको fix करने के लिए थोड़ा सा cutting हो रख है यहाँ पर तो upgrade suspension मिलेंगे आपको इसके अंदर हो आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे with golden knuckles off road rum मिल जाएगा silverstone का empty tire मिल जाएगा empty tire वो होता है guys mud terrain tire होता है जिन लोगों को नहीं है उन लोगों को मैं बता देता हूँ mud terrain tire होता है empty tire जो इसमें install है silverstone brand का empty tire जिसका number है 117EX जो इसका tire का model है और जो number है 265 17 15 तो यह इसका number है उसके बाद जो मैं बात करूँगा यहाँ पर पूरी stickering को रखी है यहाँ पर bonnet पर जो कि इसकी looks को और ज्यादा बढ़िया कर रही है इनांस कर रही है उसके बाद हम बात करेंगे तो इसके roll cage की तो यहाँ पर एक proper तरीके का metal roll cage लगा हुआ है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह metal roll cage है यहाँ पर आगे से पीछे तक पूरी गाड़ी को cover करता है यह roll cage यहाँ पर आपको aux LEDs मिल जाएंगी यहाँ पर दोनों साइड आपको aux LEDs मिल जाएंगी एक छोटी bar light आपको यहाँ पर मिल जाएगी इसके उपर ही install कर रखिए जो कि एक better option है एक नए option है बकाइदा roll cage के उपर आप अपनी LED बार जो है install कर सकते हैं यहाँ पर आपको hood पे एक Jeep का sticker और मिल जाएगा सो उसके बाद मैं बात करूँगा तो इसके doors की तो normal door है rear view mirror है जो वो भी normal है उसके बाद मैं बात करूँगा यहाँ पर एक और बहुत ही classy और अच्छा आपको यहाँ पर यह sticker मिल जाएगा उसके बाद आपको फेंडर्स पर यह mechanical work करते हुए जो roll cage का work और आप देख सकते ह यहाँ पर यह बंदा जो इंजिनेर है यह roll cage को बना रहा है सिंस 1990 सो मेरे को पता नहीं actually यह roll cage किनों ने बनाया पर जिनों ने भी बनाया उन्होंने अपना टाटू लगा यहाँ पर यह बहुत अच्छा टाटू लग रहा है इसके साथ तो मेरे को काफी काम इंप्रेसिव इसका रियर साइड आप रियर साइड से देखिए एक बारी आपको रियर साइड में जो इसका roll cage है वह इस टाइप का कुछ मिलेगा यहां से यह आपको दो यहां पर बार मिलेंगे इसके साथ और यह रियर रियल रोल के इस गाड़ी को पूरा यहां तक लेकर आ रहा है तो यह पूरी off-roading के लिए ही off-roading purpose के लिए बनाई गई है रेडी करी गई है उसके आदे उसके roll cage है उपर से भी बहुत अलग different type का roll cage है मेरा हाथ या camera में नहीं पुछा सकता है तो आपको में दिखा नहीं पाऊंगा तो यह two-sitter थार है इसका पूरा cabin पीछे से कट करके इसक metal built में मिलेगा और यहाँ पर जो इसकी flooring है वो भी आपको metal built में मिलेगी अब जो इसका fuel tank है वो भी यहाँ से आपको open करना है यहाँ पर पिछे के जो bumpers हैं वो भी metal off-road bumpers है उसके अंदर जो stock lights है थार की वो आती है यहाँ पर stock lights जो है वो दिए गए हैं आपको torch and point मिलेग यहाँ पर off-road bumper के बिलकुल नीचे सो यह इसकी पीछे से looks है और थोड़ी reflector LED red color की lights यहाँ पर आपको मिल जाएंगी दोनों साइड rear में जो की रात को जब जलती है तो बहुत अच्छी लगती है उसके साथ यहाँ पर एक और Jeep का स्टिकर मिल जाएगा इसके साथ आपको ए इस वाले साइड की तो यहाँ पर एक इसकी लुक को और जादा impressive और enhance करने के लिए यहाँ पर आपको शौवल दिया गया है सब्सक्राइब और जो करें और शौवल यहाँ पर शोवल यहाँ पर लगा हुँस सब्सक्राइब और इसकी वह त्रिकिस्की ज़ो घ्रस यहेँ तो फूर ऑच्य को और इसको जादा चाहिक है एक one of the best थार की वीडियो में अभी तक जो अपने चैनल पर डाल रहा हूँ वो ये गाड़ी है क्योंकि इतने इंप्रेसिव गाड़ी मैंने आज तक नहीं देखी थार में मैं भी काफी सारी थार की वीडियो आपको पुचा चुक हूँ आपको ये थार उनसे बिलकुल अलग लगी होगी और उनसे सबसे बड़ी अलगी होगी ये थी मेरी आज की वीडियो आपको ये जो थार है ये पसंद आई होगी ये ऐसी थार है जो एक बार सड़क पर निकल जे तो बंदे जरूर इसको पलटके 110 परसंट देखेंगे इसमें जो इसमें खर्चा आरक है वो और पांट से चे लाग रुपे आरक है तो लाइक करिए शेयर करिए मेरे चैनल को बैंक स्टम में फ्यूचर में ये से और अपडेट लेकर आता रहाँगा अपना प्यार और सुपोर्ट मेरी वीडियो को गाइस देने के लिए बहुत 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 थैंक यू अपना ध्यान रखिए लव यू और सीयर नेक्स वीडियो गाइस बाई टेक केर